नमस्कार, Economy Today में आप सभी का स्वागत है, मैं हुआ जब मिश्र, दिन के साड़े 9 बच चुके हैं और वक्त है कारोबार जगत की तमाम ख़बरों पर नज़र डालने का तो शुरुवाद करते हैं आज की टॉप लाइन से भारत सेमी कंड़क्टर, मैनिफैक्शरिंग और दूर संचार सेवाओं में वैश्वे केंद्र के रूप में उभरने के लिए तैयार दूर संचार मंत्री अश्वे वैश्वे का बयान आज 99.50 मोबाइल फोन भारत में बनते हैं फाइब जी संचार तकनीक में 80.50 उपकरण, मेड इन इंडिया शीर्ष निर्यातकों के संग्ठन फियो ने गुरुवार को कहा वित्वर्ष 2025 के अंतक देश का निर्यात 60-70 बिलियन डॉलर से बढ़ करके 500 बिलियन डॉलर होने की उम्मीद, साल 2030 तक इ-कॉमर्स के जरीए होने वाले निर्यात को 30-80 डॉलर के स्तर पर ले जाने का लक्ष प्रॉपटी बजार में क्रेश है चीन में हाहाकार अब वहां सरकार करेगी घरों की खरीदारी आज बैंकों से मदद के लिए होगी बैठक दो बड़ी रियल स्टेट कंपनिया पहले ही हो चुकी है पूरी तरह से बरबाद और अमेरिका में महेंगा इदर के आंकड़े अनुमान से कम रहने के वज़े से इस साल वहां ब्यास दरों में कटावती की उम्मीद का असर भारती शेयर बाजार पर भी दिखा सब्ता के आखरी कारोबारे दिन शेयर बार जार सपाट कारोबार करते नजर आए सेंसिक्स और निप्टी बढ़त के साथ कुले कल हरे निशान के साथ बंद बूए दे ये कुछ बड़ी खबर है जिन पर हमारी निगाह रहेगी लेकिन आज की फोकस में हम बात करेंगे रेगुलेशन को लेकर के क्रिप्टो एसेट्स को जिसको लेकर के सेभी और अब आर्बी आई में मन्थन लगातार जाले लेकिन सबसे बड़े बड़ी खबर मुंबई में आयोजित विक्सित भारत अमबेज़रा कारेकरम को समोधित करते हुए केंद्रे मंत्री अश्विनी वैश्वों ने कहा कि मोधी सरकार का जोर बुनियादी सुविधाओं के विकास उत्पादन बढ़ाने कानून के सरली करण और समावेशी विकास को तेज करने पर रहा और ने कहा कि भारत में करीब 19 महीने पहले जो 5G की शुरुवात हुई आज देश पर में 4,35,000 टावर्स 5G के लग चुके हैं और इसमें इसनिमाल किये गए 80% द्यूपकरण made in India हिंदुस्तान ने 5G चालू किया 1st October 22, 2022, 1st October 18 महीने, 19 महीने के टाइम फ्रेम में 4,35,000 टावर्स 5G के लगाएं लग, वर्ल्ड का फास्टेस्ट रोलाओट अफ 5G हैस हापन इन इंडिया जो एक्रिप्मेंट यूज हुआ 5G के रोलाओट में उसका 80% एक्रिप्मेंट मेड इन इंडिया और जैसा है का आपको पता है, श्रुमेश्ण साहब रेल्वेस का जिमा भी समालते हैं उन्होंने एक और बड़ा बयान दिया कि पिछले 10 सालों में भारत ने उतना रेल्वे नेटवर्क जोड़ा जितना पूरी जर्मनी में आज का मुझूदा रेल्वे नेटवर्क है तो इन तमाम क्षेत्रों में भारत की इतनी तेजी से प्रगति कर रहा है, उसको लेकर के जो विक्सित भारत अमबैसडर का रिक्रम चलाया जा रहा है, उसकी चाप जमीन पर दिखनी शुरू हो गई है एक और बड़ी खबर अर्थवस्था को ही लेकर के जो भारती अर्थवस्था की तेज रफ्तार है, उसको देखते हुए देश और दुनिया की जादातर रेटिंग एजिंसिया और अर्थशास्त्रियों ने अब ग्रोध के अनुमानों को बदलाव किया है आर्थवस्था को लेकर के प्रधान मंत्री के अर्थिक सलाकार परिशद PMEAC के सदसे संजीव सान्याल ने कहा है कि भारत 2024 पच्चिस तक 4,088 डॉलर की अर्थवस्था हो सकता है वितवर्ष की शुरुवात में जापान को पीछे चोड़ते हुए दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थवस्था बन जाएं सान्याल ने कहा कि जापान अब 4,108 डॉलर के साथ हमसे थोड़ा सा आगे है और या तो अगले साल की शुरुवात में या फिर इसी साल हम जापान को पीछे चोड़ते हुए दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थवस्था बन जाएं सान्याल ने इस बात पर जोड़ दिया कि विकास को समर्धन दने की कोशिश में वित्तिरीए प्रणाली के साथ खिलवार करने की कोई जरुरत नहीं और ने काया कि अपनी राजकोशी प्रणाली, अपनी मौद्री प्रणाली, अपने चालू खाते वगड़ के साथ खेलवार ना किया जाए और जर्वनी में रेसेशन का असर स्पश्चतर पर दिखाई दे रहा है बड़ी एकानमी के मानी जाती यूरोजोन की और वहाँ पर मुश्किलें लगातार बनी थी है एएपोर्ट की बात करें, जैसे जैसे विकास को गती मिल रही है, एएपोर्ट सर्विसेज में भी एजी आ रही है और हवाई आत्रियों के संख्या भी लगातार बढ़ रही है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी इकरा कानुमान है कि इस साल देश में हवाई आत्रियों के संख्या 41-42 करोड के रेकार्ड स्तर तक पहुंच सकती है पिछले साल की बात करें तो यह आकरा 37-64 लाग था जो कोवीड महामारी के पहले की तुलना में 10 फिसदी ज्यादा है इत्रा ने अपने रिपोर्ट में कहा कि विद्वर्श 24-25 में हवाई आतायात में सालाना अधार पर करीब 8-11 फिसदी की बढ़ोतरी हो सकती है चुटियों के सीजन और व्यावसाई की आत्रा दोनों में मजबूत विद्वी के साथ घरे लुक्षेत्र में नई जगहों तक पहुंच में सुधार और अंतरास्टी यात्रा में लगातार विद्वर्श के मुख्य वजह रहेगी रिपोर्ट में कहा गया है कि चालू विद्वर्श में चुनिंदा हवाई अड़ा परिचालिकों का सालाना आधार पर राजस्व 15-17 फिसदी बढ़ने का अनुमाल है एकरा ने एरपोर्ट अथारिटी अफ इंडिया के साथ तिल्ली, हैदराबाद और कोचीन अंतरास्टी हवाई अड़ों के परिचालिकों के बीच कियेगे सरवक्षन के आधार पर ये रिपोर्ट तयार किये और अब शेर बाजारों का हाल देखते हैं आज गिफ्ट निफ्टी की शुरुआत किस तरह से हुए अमेरिकी बाजारों में जो असर है उसका इंपैक्ट दुनिया भर के बाजार है उन पर पड़ा है गिफ्ट निफ्टी आज 27 संग नीचे नजर आया 22,443 का ये कुछ समय पहले के आख ड़े आपकी स्क्रिंस पर अब देखते हैं सेंसेक्स और निफ्टी की शुरुआत कैसे बेखते हैं 47 संग उपर सेंसेक्स ओपन होता हुआ गिफ्टी की ओपनिंग भी पॉजिटिव टेडिटरी के बजार नेगेटिव टेडिटरी में हुई 22 अंग नीचे 22,380 का सब्सक्रिंस आपके लिए लाते हैं जहां पर आज फायदा हो रहा है उन शेर्स की बात करें महिंदरान महिंदरा छे फीजदी उपर टाटा मोटरस एक दर्शन में दो फीजदी क्रासीम एक दर्शन में एक बीपी सीयल और टाटा स्टील में भी बढ़ा दिखाई देए जहां पर नुकसान है उन शेर्स की बात करें आज की श्रुबाती कारोबार में स्पियाई लाइफ, एक्सिस बैंक, सन फार्मा, अदानी पोर्स और इंडरेसिंट बैंक करीब पौने फीजदी से एक फीजदी के बीच गिरते हैं नजरा है ग्लोबल मारकेट अपडेट्स में आपको बताते हैं अमेरिकी बाजारों का हाल, वाइदा बाजारों में किस तरह से कारवार हो रहा है अमेरिका में उस पर दिखाएंगे और साथ साथ बताएंगे आपको एशियन मारकेट का हाल देखते हैं अमेरिकी बाजारों में आज गिरावट का रुख डाउजोंस फूचर 16 संग नीचे, S&P 511 और नास्टैक 44 संग नीचे नज़रा रहा है फेट के कौशिस अप्रोच की वज़े से ये गिरावट नज़रा रही और आज एशियाई बाजारों में गिरावट गहराती भी नज़रा रही इस खासर भारत पे भी दिख रहा है जापान में गिरावट 139 संग की, होंग कोंग के एंग श्रैंग में 25 संग और स्पी भी बच्छी संग नीचे कारोबार करता नज़रा है चोड़ा सब ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के उस पार दो महत्वपूर खबरें इंडियन ट्रेट के बारे में और क्रिप्टो करेंसी पर क्या है रेगुलिशन की दिशा, कहीं मत जाएए आप देख रहे हैं इकॉनमी जोड़े बिफोर आपने घर का सतना हो का पूरा ये है मोधी की गारंटी इंडिक बार, मोधी सरेकार शुकला बदा रहा था आपके बाउजी ने जायदत का कुछ इससे नौकर के नाम कर दिया अब नौकर हर काम अपना घर समझ के करेगा समर्कूल जो हर दिल करे कबूल बात जब पीडियों के लिए बनने वाले घर की हो तो सिम्यधारी बड़ी हो जाती है गैलेंट समझता है इस सिम्यधारी अब डबल एम रिप्स के साथ गैलेंट एडवान्स टी एमटी रिबार निर्मान का रियल हीरो मैं पता है इन्वेस्टर्स के लिए कि इन्वेस्टर्स प्रोटेक्शन फंड होता है अगर तुम्हारा ट्रेड एक्सचेंज पर एक्जेक्यूट नहीं हुआ या फिर कोई गैरेंटी डिटर्स वाली स्कीम है तो यह आईपी एफ आपकी मदद नहीं करता है और अगर आपका ब्रोकर ही डिफॉल्टर बन जाए तो तो फिर आईपी एफ आपको कॉंपेंसेशन दिला सकता है कहां से सिखा एन्वेस्टर्स की साइट पर इन्वेस्टर्स पर आपको स्वागत है आप दे रखने हैं एकॉनमी टुड़े आपका विंडो जो की कारोबार जिगत की तमाम ख़वरों को आप तक बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश करता है और शीष निर्यातकों के संक्ठन फियो ने कलकाहा की वितवर्ष 2025 के अंतक तेश का जो गुड्स का निर्यात है वो बढ़ करके 500 बिलियन डॉलर पहुंच सकता है 2023-2024 में निर्यात 3 फिस्दी घटा था और ये 437 बिलियन डॉलर पर रहा गया था बारत को अपना निर्यात बढ़ाने में अमेरिका और यूरोप जैसे पारंपरिक देशों से मदद मिलेगी सफियो कमाना Electrical, Electronics, Electrical Engineering और Pharma क्षेत में निर्यात बढ़ाने में महतपूर्ण भूमिका निभाएंगे अलांकि स्ट्रम आधारिक क्षेतर जैसे कि कपड़ा, Footwear, Jameson, Jewelry प्रदर्शन को ले करके उन्हें कहा कि 2030 तक E-commerce के माद्यम से 300 अलब डॉलर तक का निर्यात पढ़ने की संभावना है और इस प्रोग्राम में मेरे साथ जोड़ रहा है अश्मिनी कुमार जो की President है Federation of Indian Export Association FIO के आपका बहुत बहुत धन्यवाद अश्मिनी सर वक्त निकालने के लिए आज सुबह इस कारिक्राम में और आप जने अंदर से जोड़ रहा है, फोल लाइन के जरी जोड़ रहा है किस तरह से आप देखते हैं सर ये पूरा साल अगर हम trade के लिए हाथ से बात करें goods and services में किस तरह का trend आपको नज़र आ रहा है इस साल के लिए goods and services में जो इंडियन एक्सपोर्ट का है ये आप देखोगे 2017-2018 से 2023-24 से 478 billion से लेके अब 788 billion जो है compound average जो चल रहा है और जिसका growth है 8.5% despite of global headwinds and COVID we are looking at ambitious target of 2 trillion US dollar for export by 2030 and requiring a compound annual growth rate of 12.7% which is a challenging but within the dealing of reach looking into the enabling a supportive ecosystem being developed by the government और इसमें आगे जो हमारा जैसे आपने बताया जो sunrise sector है हमारा mainly exports machinery electrical electronics automobile, pharma, biotechnology इसमें हमारा को we will get further push product link incentives जो जो product link incentive जेटे sector है उसके लिए बहुत बड़ा push मिलेगा इसको पिछले चार साल में our export growth in all of our sectors outpiece global import growth as thus our share through modest and improved globally. machinery sector experienced a compound annual growth rate of 4% during 2019 and 2022 whereas India का जो showcase and more reverse 7% in this sector में हुआ है ओके सर लेकिन जो labor intensive sectors हैं उनमें भी focus करने की जरूरत है वो हमारा strong footing है जिसमें बहुत सारे लोग employment होते हैं उनको focus करते हुए हमें क्या करना पड़े क्यों कि वहां भी protection करना labor force का तो बहुत जरूरी है यह देखिए हम भी हमें to make some changes in the labor law अभी आप देखिए exports जो knitted and woven garment made up footwear, jam and jewelry in which we lost the market to our competitor in knitted garment sector India added 200 million to its exports during calendar year 29, 19 and 22 whereas the same period Bangladesh added US dollar 10 billion in the export of footwear sector while the global imports grew by 5 percent. our export contract Bangladesh export grew by 750 million in the same period. So we need to have some changes in our existing labor laws उसमें we have to grow and in this sector if we will not make some changes यह और decline में आ रहे हैं. मेरा अंतिम सवाल आपसे यह है कि क्या अब हम diversify कर सकते हैं in terms of regions जहां हम export करते हैं और जो अभी हमने हाली में FTS किये हैं उसका सकारात्मकसर दिखाई दे रहा economy पे वो कौन से नए market से जहां आपको लगता है कि Indian Goods, Indian Services की मांग exports के लिहाद से ज़्यादा बढ़ सकती हैं? मेरे साथ से जो maximum demand बढ़ेगी export goods and services की वो US market है और यूरोप में आएगा इसके लिए थोड़ा सा अश्रम करना पड़ेगा और इंडिया की acceptability इस वकत इतनी ज़्यादा हो रही है बहुत सारी कंपनियां जो US में काम करती हैं they have offices in China and all वो उनका अप्टेंट इंडिया के तरह बहुत जोकरा है बहुत सारी बड़ी कंपनियां जो इंडिया को आने को तयार है for development of their products अश्रमी सेर्थ बहुत धन्यवाद आपने वक निकाला और product diversification के साथ साथ हमें जो area है उसका भी diversification करना पड़ेगा शुक्रिया और बधाई आपको फियो की जो अगवाई आपने इस साल के लिए समाले उसके लिए और अब बात करते हैं आज के focus के और हमारा आज का focus है cryptocurrency या फिर crypto assets का regulation हुझी बाजार नियामक भारती प्रतिभूतियों और बिनमय बोर्ड जिसें सेवी कहते हैं उन्होंने कहा क्रिप्टो करेंसी के व्यापार की निगरानी कई नियामकों द्वारा की जा सकती है सेवी का दस्तावेज इस बात का अब तक का मजबूत संके थे कि देश में कम से कम कुछ प्राधिकरान निजी वर्चुल संपत्यों के इस्तिमाल की इजाज़त देने को तयार है सेवी के इस रुख से अलग भारती रिजर्म बैंक ने एक दूसरे दस्तावेज में निजी डिजिटल करेंसियों को व्याप्रक जोखिम करार दिया सेवी ने कहा कि उस सेकेरिटीज के साथ-साथ इनिशिल कॉइन आफरिंग के रूप में क्रिप्टो करेंसियों पर नज़र रख सकती है से भी एक्विटी मार्केट से समंदित उत्पादों के लिए लाइसेंस भी जारी कर सकती है लाइसेंस अमेरिका की तर्च पर हो सकता है अमेरिका के सिक्यूरिटीज और एक्स्चेंज कमिशन के दायरे में सिक्यूरिटीज के रूप में टोकन्स और क्रिप्टो एक्सेंजिस आते हैं, सुझाओ ये भी है कि सरकारी मुद्रा यानि जो फियेट करेंसी से जुड़े क्रिप्टो एसेट्स हैं, उनका रेगुलेशन आर बी आई कर सकती है, ये सुझाओ ये भी है कि जो बीमा, नियामक और विकास प्राधिकरण है, वो पेंशन, कोश और नियामक और विकास प्राधिकरण, वीमा और पेंशन से जुड़े जो वर्चुल संपतियां हैं, वो उसका रेगुलेट कर सकती हैं, मैरे साथ रुचिर पारिक जुड़ रहा है, जो क्रिप्टो की पूरे दुनिया, एक्फरिका है, ब्लॉक्चेन, जिस पर आधारित है पूरे क्रिप्टो की दुनिया, उसके एक्सपर्ट हैं रुचिर, बहुत धन्यवाद, एक बार फिर से, रेगुलेशन को ले करके, क्रिप्टो एशेट्स के रेगुलेशन को ले करके, बहस का सिलसला शुरू हो गया है, लेकिन वर्चुल एशेट्स क तो अब हम नकार नहीं सकते हैं, क्या आपको लगता है कि हम regulation के दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, fiat currency को थोड़ा सा अलग करके देखा जाना चाहिए? 110% राजय जी, already इतने इस टाइम समय से जो हम लोग कर रहे हैं, जो government सारे steps ले रही है, तो of course we are leading towards के हम लोग regulations की तरफ हम आगे बाढ़ रहे हैं, of course government के stance काफी अच्छे हैं, जिस तरीके से पहले tax implications आए, उसके बाद अभी जैसे SEBI ने जिस तरीके से बताया, तो crypto को हमेशा अलग तरीके से देखा गया है, जैसे के ऐसा कहा गया था कि underlying asset नहीं, पर अगर crypto में underlying asset आता है, तो of course it is like a global stock, मतलब जैसे हमरा stock market है, हर एक देश का stock market है, उसी तरीके से अगर crypto में underlying asset है, तो जैसे मैं TCS की बात कर रहे हैं, कोई भी technology कमनी की बात कर, तो हर एक technology कमनी का underlying asset, उनका खुद का technology होता है, जो की ecosystem में किस तरीके से sustain कर रहा है, किस तरीके से productivity ले रहे हैं, अगर उस तरीके से कोई crypto which is backed by a technology, और वो technology अगर ecosystem में अच्छा कुछ कर रही है, तो उस हिसाब से देखा जाए, तो crypto का underlying asset already है, तो परक यह है किस तरीके से regulations लाने चाहिए, जिसकी वज़े से कही जो crypto है, जो उसकी underlying asset नहीं है, उनको किस तरीके से regulated किया जाए, पिल्कुँ सही कर रहा है, वर्चुल assets, जो crypto शब्द है न, उसने कुछ markets में जो तबाही हुई, उसके वज़े से एक बहुत ही negative connotation लेकर किया आ रहा है, तो virtual assets अगर आप कहें, वर्चुल assets में जैसे कहा जा रहा है कि जो insurance products हैं, जिसको आप blockchain से back कर सकते हो, pension products हैं, blockchain से आप उनको support कर सकते हो, तो ऐसे जो products हैं, उनके लिए जैसे PFRD है, वो तो virtual assets को तो regulate करी रहा है, उसमें शायद कोई risk नजर नहीं आता, risk शायद आता है fiat currency में जहाँ पर RBI को लगता है, कि जो sovereign power है, वो थोड़ा सा compromise होता हुआ दिख रहा है, exactly है जैजी, so of course when we talk about fiat currency and crypto, so उसका एक link up, उसका एक bridge होना बहुत जरूरी है, जैसे कि E-Rupi की तरफ, which is CBDC, को crypto के भी अलग-अलग प्रकार है, जिस तरीके से अगर आप stock को define करते हो, तो stock को आप define करोगे, so there are preferred stock, there are large cap stock, there are mid cap stock, so crypto को भी already defined किया गया है, which is like CBDC, which is central bank digital currency, there is a security currency, coins मतलब वो होते हैं, जो एक commodity को back करते हैं, जैसे के बीच में आपने news सुना होगा, जैसे Russian government ने gold के base पे stable coin लाँच किया, उसी तरीके से security tokens भी है, so crypto के भी काफी प्रकार है, अगर उसको security के साथ जोड़ा जाए, और अगर उसका governing, मेरे हिसाब से, according to my point of view, अगर इरूपी के जिरिये करा जाए, जैसे के अभी अगर आप दूसरे कंट्रीज की बात करते हो, तो काफी सारी जगे पे UST के थ्रू ही आप crypto को रजिस्टर कर सकते हो, जिसको swapping बोलते हैं, initial swapping, तो वो अगर इरूपी के थ्रू होता है, FIU अगर आचुका है, FIU has already taken step, and they have provided the regulations for the crypto exchanges, और I guess बहुत सारे crypto exchanges, और इंडिया में registered हो चुका है, including Binance, I guess total number is 29, 28 or 29, so regulations करना जरूरी है, of course, because when we talk about a country, of course, we are concerned with the people, and people's money, so regulations जरूरी है, तो RBI गलत नहीं है, RBI का मुद्दा है, macro economy, जी रिची जी बिल्कुल, और उसी से सवाल मेरा जुड़ा हुआ था, रच्छा होँ आपने जनता का मुद्दा उठाया, बहुत सारे लोग आंक्रे, बहुत सारे रिपोर्ट्स ऐसी आ रही हैं, जिसमें कि इंडियन्स ने बहुत जादा क्रिप्टो करेंसी में इन्विस्ट किया, बहुत जादा लॉस भी कुछ लोगों को हुआ है, जो हम लोग आफ रिकॉर्ड बाते करते रहते हैं, अलागि इसका कोई आधिकारी कांक्रा था हमारे पास नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसे लोगों को अवेर कैसे किया जाए, इस तरह की जो जोखिम है, जिनसे कुछ लोग तो बहुत पैसे बना रहे हैं, और कुछ लोग पैसे बहुत ज़्यादा डूब हो रहे हैं, मोर रेगुलेशन्स फिल कम, तो Cum कि यह मनें पहले भी अक टॉक्टो में, यही सेम चीज़ बता चुका हूँ, जैसे जैसे रेगुलेशन्स आते है, एक आप जनता कि अगर बात करते हैं, जिस वह मैं, मैं, आप, हम सब आ जाते हैं, जब तक regulations नहीं आते हम कोई चीज के बारे में बहुत specifically सोचने का एक प्रायत नहीं करते हैं, जब हम प्रायत की बात करते हैं, regulations के बारे में सोचने का, तब आप वो industry में जानके देखो कि that what this industry is all about, और जितना लोग इसको समझेंगे, तब पता चलेगा answer, India is evolving, पहले ही एक India ऐ 5 रूपीज का 50 रूपीज के होगा के नहीं होगा, अभी लोग ऐसा पुछते हैं, 5 रूपीज का 50 रूपीज क्यों होगा, because knowledge को हर जगे पहे, it's just that it is about a concern that के लोगों को interest नहीं था और उसको अलग तरीके से देखा जा रहा है, जैसे जैसे regulations आ रहे है, text apply करने के बाद, at least first लोगों को, जो positive नजरिये से economic को देखते हैं, उनका सबसे पहला नजरिया, when you are implying a text, it is a first step towards that this is a legal, this is a first step towards a legalization, in terms of the asset. अब नजर डालते हैं, कारोबार जगत से जुड़ी कुछ एहम ख़बरों पर फटा फटा अंदाज में. इस साल में 37,000 क्रोण रुपे की निवेश करने की योजना है, जिसका बड़ा हिस्सा वहन खंड को जाएगा. कंपनी की योजना वर्ष 2030 तक पारंपरिक इंजिन ICE वाले 9 SUV, 7 एलेक्ट्रिक वहन और 7 हलके वानेजिक वहन पेश करने की है. इस दोरान पेश किये जाने वाले 9 ICE SUV में 6 एकदम नए मॉडल होंगे, जबकि 3 मौजूदा मॉडल के उन्नत संस्क्रण होंगे. कंपनी ने मॉडल पेश करने के सासत मौजूदा मॉडलों के उन्नत संस्क्रण लाने पर ICE खंड में 14,000 करून रुपए का निवेश करेगी. इवी खंड में भी कंपनी 12,000 करून रुपए का निवेश करेगी. इस के लावा, कंपनी क्रिश और सेवा कारूबार में भी 5,000 करून रुपए का निवेश करेगी. सरकारी स्वामित वाली गैस कंपनी गैल इंडिया लिमिटेज ने प्राकरतिक गैस ट्रांसमिशन और पेट्रो केमिकल वेवसाय में बदलाव के बाद अपने चोथी तिमाही के शुदलाब में तीन गुना से अधिकी बिद्धि दर्श की. प्राकरतिक गैस वेपडन से कमाई जनवरी मार्च 2024 से बढ़कर 1390 करून रुपए हो गई जो एक साल पहले 487.40 करून रुपए थी. 2023 वित्तियो वर्ष के लिए गेल ने 1.3 लाख करून रुपए के राजस्वो पर 8836.48 करून रुपए का शुद लाब दर्श किया. ये पिछले 2022-23 वित्तियो वर्ष में 1.44 लाख रुपए के राजस्वो पर 5301.51 करून रुपए के लाब से अधिक था. सरकार ने मद में हुर्दे और लिवर जैसी विमारियों के लाज के लिए आमतोर पर इस्तेमाल होने वाली 41 दबाओं और 6 फॉर्मिलेशन के कीमतें कम कर दी हैं. यह निर्डे NPP-A की 142 भी बैठक मिलिया गया ताकि यह सुनिश्र किया जा सकी कि आवश्रक दबाओं के कीमत जर्निता के लिए सस्ती रहे. फॉर्मास्यूटिकल विभाग और आश्ट्रे फॉर्मास्यूटिकल मुले निर्धान प्राधिकरन द्वारा जारी एक अधिसूचिना के मुताबिक एंटासीड मल्टी विटमिन्स और एंटिबायोटिक सुन्दवाओं में से हैं जो सस्ती हो जाएंगी. झाल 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 झाल